दोस्तों अगर आप भी लाल चीटी काली चीटी से बहुत जादा परिशान है अपने घरों के अंदर अपने प्लांट्स के अंदर तो इस वीडियो में दोस्तों ऐसे दो चीजे बताने वाला हूँ आपको जिनको आप अपना कर बिल्कुल 100% जो चीटिया हैं उनसे बिल्कु पूदों को मिनुफसान पुचाती है आप कभी किसी सीड़ की बहुताइग करते हैं को अपने फस्लों में लगाते हैं तो चीटियां उनको ख्ला घर देती हैं सीड़ को हमारे खराब कर देती हैं जिससे हमारे जर्मिनेशन में भूसान जिक्का देखने के लिए हैं और भी इस वीडियो में बात करने वाले हैं घर के अंदर अगर आप करेंगे तो और इसे शिठी में भगीचे में अगर तो आपको प्रूद के बारे में बातने वाला हूं टॉप केमिकल आपको बताने वाला हूं जिसका अगर आप एक वार इसमाल कर लेते तो 110 परसेंट दोस्तों शीटिया है वह आपकी जो शीकायत है वह लिकुल खतम हो जाएगी चलिए वीडियो शुरू करते हैं स्वागत है आपको आपके ट्यूब चैनल तनुवे रोटेटरस में दोस्तों चैनल पर नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजे बैल नोटिफिश होती है उसके बारे में तो दोस्तों आंट होती है हमारी उसकी लाइफ साइकल को जिस परकार से होती है पहले एग फिर लार्वा फिर प्यूपा एंड फिर अडल्ट वो हमारी जो होती है आंट बन जाती है दोस्तों मैं बता दूं आपको जो आंट की लाइफ साइकल होती ह यह मतलब आपके घर में अगर कोई कलोनी है आंट की मतलब बहुत आज साल हर जगा आपको देखने के लिए मिलती है तो आपके घर में कहीं न कहीं की कलोनी है तो उस कलोनी में दोस्तों वह आपको कम से कम 20-25 साल तक के लिए देखने के लिए मिल सकती है वह कैसे दोस्तों क्य लेकिन उन में सब जो एक चीटी रानी चीटी वह दोस्तों उसकी उमर आपकी 20-25 साल तक होती है जो लगदार अंडे देने का काम करती है उसमें एक आपको मेल होता है एक फीमेल होती है बाकी सब हमारी जो कलोनी में होती है जैसे अंट हमारी सोलजर्ड कीटियां हो गई कोई अगर अटेक करता है को इंसेक उनके कलोनी पर तो उससे इनको प्रोटेक्ट करती है तो दोस्तों यह तो हो गई आंट की लाइफ साइकल पहले एक देती हैं फिर इनका जो है वो लारवा बनता है फिर वो लार्वा आपको मिल जाती हैं चीजें आप अगर चाहें तो इस पर पानी में पीसके डाल लेना है जिससे वह अच्छे से घुल जाएं उसके वाद जो घर में डिटोल यूज़ करते हैं आप डिटोल के एक लिटर पानी में दो तीन धक्कन आप डाल सकते हैं उसके बाद उसे इस पर बोटल में आप भर लीजे और अपने घर के चारों तरफ जहां भी चीटियों कलोनी दिख रही है वहां पर इस पर दीजे हर हफ्ते आपको यह इस पर करना पड़ेगा क्योंकि इसका जो असर रहता है वह हफ्ते वर्तक रहता है उसके बाद दुबारा चीटियां आपको मह सरफ ले सकते हैं उसका पाणी आप जो हैं अगर आप सब जगा चिकना हो जाएगा सरफ की वजह से इसलिए जो इसका अगर आपके पोधों के ऊप notre वुपर ऐखने में तो आपको चीटिया होती है उन पर यह पर कर सकते हैं अपने प्लांट्स पर और आपको 110 परसेंट वहां से चीटिया आपको अगले दिन और कुछ हाथ वहाथ बिल्कुल गायब हो जाएंगी बिल्कुल देखने के लिए नहीं मिलेंगी चीटिया दोस्तों हमारे yani की टती है जो चाती है पत्तिया खा जाती है बहुत सी चीज़े नुक्सान पहुचाती है तो उसके लिए आप यह तbaar कर लेते हैं अगर हम किसान वाए फसलों में अगर जो सिंट बागाना चाहते क्या हो गये क्या घर में इस्तमाल करें तो लेकिन अगर फसल में इसका इस्तमाल करें किसान भाई खेतों में गरेंगे तो उसमें हमें कैमिकल का use लेना पड़ेगा तो कैमिकल का यूज दोस्तों दो के मिगल की नाम बतारहे हूं आपको दोनों एक ही कंपनी ना बना है एक ही कंपनी के प्रोडेक्ट आप आप अच्छ क्किनेशन एगर हम बात करें तो इसके अंदर इमिटा सब्सक्राइब की अब होता है हमेरे सिस्टेम करता है सिस्टम के अंदर जाकर मतलब कॉंट ट्रिके से लगते ही आधा काम नहीं करेगा इसका इसतमाल कैसे करना है दोस् तो इमिठा क canvas sticking मात्रह रखनी है और उसके साइब सब्सक्राइब कि एक दोस सब आपको आदा girls अगवाइब चीनी डाल लेनी है दोस्तो उसके बाद स्भी अ कर ले जाएंगी उसके बाद में धीरे-धीरे करके वह खतम होना शुरू कर जाएंगी और वही फूड जो है वह अपने अपने जो कलोनी है जहां पर उनकी आउंट कलोनी है वहां पर अपना फूड एकटता करेंगी दूसरे चींटिया जो कलोनी के अंदर हैं वह उसको फीड से भी आपको मिल सकती हैं वहां से लेकर आप एक ड्रॉप ले लिए और उसकी कुछ बूंदे हैं इंडेकलोप्रेट की उसमें थोड़ चीनी की मातर डालके उसे घुलके मीठा कर लिजे और कुछ ड्रॉप जो जहां पर चीटिया आती चाती है वहां पर बिल्कुल चिक्का इससे के और द्रॉप को चाड़ेंगी और नद्रोप जू है दूसरी चीटियों तक भी ले जाएगी और हुँक्त कर आएंगी उससे दोस्तों आपकी कलोनी भी खतम हो चाएगी और जीटियां भी दोस्तों Скर Jartah हो जाएंगी यह दोस्तों तीन से चार दिन ले लेती हैं आपको घर से बिल्कुल गायब हो जाएंगी जो छीटिया देखने के लिए मिल रही है अब बात कर लेते हैं दोस्तों अगर आपको हाथ खतम करनी है तो उसके लिए क्या सलूशन हो सकता है दोस्तों बायर कंपनी का एक दूसरा प्रड़क्ट आता है एक तो सोलो मन के नाम से आपको मिल जाएगा इसके अंदर दोस्तों टेकनिकल माया जाता है वो पाया जाता है इमीडा क्लोपी इसके साथ में बीटा साहिलोषरीं का कॉंबिनेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगा अगर आप बोतल क 6 महीने तक केलिये वापस नहीं आएंगी वह कि इसकाका रहता है कम से कम 6 महीने रहता छहां ऑन आप एक बार घंशे कर देथे हैं थे तो उसके बाद चीट याकर कन से कम 1 तो गयाव चाहेंगी दूस्तो सेफ्टी डिहान रखें अपने हाथ पर जब भी सके स्प्रेज गरें तो ग्लफ का इस्तमाल जारूर करें और मुझ पर भी कोई ना कोई मास्क का इस्माल ज़रूर करें इसका इस्प्रेज करते टाइम पुर्शों की पॉंच से इस दवाई को दूर रखें क्योंकि यह दोस्तो यालो लेवल में आता है मतलब यह खतरनाक होता है जहर होता है इसलिए इसका इस्तमाल ठीक डंग से करें सेफटी के साथ करें तो दोस्तों यह थी आज की जानकारी वीडियो कैसी लगी इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं वीडियो में जो जानकारी थी 100% दोस्तों जो सीटिया हैं उनकी समस्या आपको छुटकार प्रिजयों